दोस्तो इस जड़ी बुटी का इस्तमाल करें असाध्य से असाध्य रोगों से छुटकारा पाएं नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप लोगों का हमारे इस गुरु ग्यान अर्वेदा चैनल में दोस्तो आज हम लेकर आए हैं आप सभी के बीच एक महत्पून जनकारी को लेकर जिसका नाम है अपर करा दोस्तो हमारे चैनल का मेंन मकसद है आर्वेद से जोड़ी महत्पून जनकारीओं को आप सभी के बीच पहुँचाना अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले मिलती रहें तो यह भारत बर्ष के हर एक छेत्रों में बहुत ही असानी से मिल जाने वाली बनस्पती है इसे हम लोग परकरा के नाम से जानते हैं यह बनस्पती बरसात के मौसम में अपने आप उग जाती है यह बहुत ही खुपसूरत बनस्पती है यह देखने में हरा भरा मनलु भावन चारों तरफ फैली एक दूसरे से जुड़ी फुल पतियों वाला पौधा है इस पौधे की सहायता से कई ऐसे असाध्य से असाध्य रोगों को दूर किया जा सकता है इस पौधे के कई परकार के हमियोपैतिक भी दवाएं बनाई जाती है यह रस में कड़वा होता है प्रै आए आगे जानते हैं और करकरा के कुछ महत्पूर बेनफिट के बारे में बस्तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा अगर साइटिका की समस्या हो तो इसके लिए इसके जड़ को चूर बना कर अफरोट के तेल में मिला कर मालिस करने से साइटिका से बहुत जल्द राहत मिलती है इसका इस्तेमाल जोड़ों के दर्थ भूटनों के दर्थ में भी आप कर सकते हैं इसके अलावा या खासी की समस्याओं को दूर करने में बहुत ही लबकारी आवसदी है इसके लिए इसके पत्ते का काड़ा बना कर पीने स खासी में बहुत जल्द लाग मिलता है। अगर दातों के दर्द से आप परसान रहते हैं तो इसके फूलों को चबाने से दातों के दर्द में बहुत जल्द राहत मिलता है। कुछी दिनों में ठीक हो जाता है। अगर आप दात खास खुजली की समस्या से परसान हैं तो इसके लिए इसके पत्तों और फूलों को पीश कर लेप तयार कर लें और दात खास खुजली वाले अस्थान पर लगाएं इससे दात खास खुजली बिलकुल रूप से ठीक हो जा झाल